बड़े बुजुर्गों के तीस नियम, ध्यान रखने योगे जरूरी बातें नमबर एक, खजूर के साथ बड़ी इलाइची खाने से बूड़ी औरत भी जवान नजर आती है नमबर दो, गुड के चावल खाने से कभी खासी और गले में खराश जैसी दिक्कत नहीं होती नमबर तीन, चिराग में नारियल का तेल डाल दिया जाए तो चिराग लंबे समय तक नहीं बुझता नमबर चार, कद्दू को काट कर आँखों पर लगाने से आँखों की रोशनी तेज हो जाती है नमबर पांच, चहरे से मेकप उतारने के लिए कच्चे दूद का इस्तेमाल करें इससे मेकप असानी से उतर जाएगा और स्किन भी अच्छी रहेगी नमबर चे, अगर आपको अकसर ही बदलते मौसम में खांसी हो जाती है तो जब आपको लगे कि खांसी शुरू होने लगी है तो यह उपाय करें दो-तीन ग्राम हल्दी को एक चमच घी यह शहत के साथ दिन में दो बार चाटने से खांसी रुक जाएगी इसके साथ ही गरम दूद में गुर्ड डालकल पीएं नमबर साथ, एक मोटी रोटी बना कर उस पर सरसो का तेल वे हल्दी डाल कर गरम रोटी को मोच पर बानने से लाब मिलता है नमबर आठ, रिसर्च में पाया गया है कि बुना हुआ लहसून आपके लिए शिलाजीत का काम करता है दरासल इसमें एलिसिन होता है जिससे आप शारिरिक कमजोरी से बच सकते हैं नमबर नौ, जिसके बाल बहुत ज़्यादा जड़ती हैं उन्हें अरंडी के तेल में थोड़ा मेती दाने का पाउडर मिला कर बालों की जड़ों में लगाना चाहिए इससे बाल मजबूत और काले होंगे नमबर दस, डार्क चॉकलेट खाने से गले की खराश खतम हो जाती है नमबर ग्यारा, हल्दी बून कर उसके उपर शहद लगाकर चाटने से जुकाम खतम हो जाता है नमबर बारा, बुखार जानना छोड़ रहा हो तो उबले हुए चावलों का पानी पीलो, बुखार ठीक हो जाएगा नमबर तेरा, चहरे पर दाने निकलते हों तो चहरे को गीला करके फिटकरी को हलके हातों से पूरे चहरे पर दस मिनट तक रगणे, दाने बहुत जल्दी खतम हो जाएंगे नमबर चौदा, सर पर घी की मालिश करने से याददाश तेज होती है नमबर पंद्रा, अंगूर का जूस पीने से लिकोरिया की बिमारी जड़ से खतम हो जाएगी नमबर सोला, नाखूनों पर नारियल के तेल की मालिश करने से रोशनी तेज होती है नमबर सत्रा, अगर किसी का कोई हिस्सा जल जाए तो उस पर बरफ के टुकडे से मालिश करने से जलन खतम होती है नमबर अठारा, जीरे को पीस कर बालों में लगाने से बाल लंबे हो जाते है नमबर उन्निस, जहां चोट लग जाए, खून बहने लगे तो उस पर बरफ रग दे, खून बहना बंद हो जाएगा नमबर बीस, जामुन का इस्तेमाल दांतों में होने वाली खराबी और मुझ से आने वाली बद्बु खतम करता है नमबर इक्किस, जैतून के तेल की दो बुंदे नाक में डाल दिया जाए, तो दिल की धड़कन कंट्रोल में रहती है नमबर बाईस, चालो पर हरी धनिये का रस लगाने से चाले दूर हो जाते है नमबर तेईस, सुबह उठकर गुनगुने पानी में नमक डाल कर गरारे करने से सीना साफ हो जाता है नमबर चौबिस, अनार का इस्तिमाल किया करें, अनार का इस्तिमाल जुरियों के लिए फायदे मन है नमबर पच्चिस, रोजाना रात को सोने से पहले कुछ बदाम खाकर उपर से दूद पी लिया करें, आपकी हड़ियां मजबूत होंगी और बदन को बहुत ज़्यादा ताकत भी मिलेगी नमबर 26, पालक का ज़्यादा इस्तिमाल कैंसर जैसी बिमारी से बचाता है नमबर 27, अगर टांगो या जिसम में दर्द हो तो गरम पानी से नहाएं, यह इसका बहतरीन इलाज है नमबर 28, करेले की सबजी हफ़ते में दो बार खाएं, इससे चाहरेकी सकिन साफ रहती है नमबर 29, पालक का ज़्यादा इस्तिमाल कैंसर जैसी बिमारी से बचाता है नमबर 30, गुर्दे की पत्री खतम करने के लिए पुदीने का इस्तिमाल जादा से जादा करें, इससे पत्री तूट कर गिर जाती है ऐसी ही और जानकारी के लिए वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें